कर दूब्रूदधी लॉकंअ से तो डूब्रूद्धी लॉकंअ सब्सक्राइब मिनिमीम फ्यूल उइल कितने लेटर होता है मिनिमम् फ्यूल उइल लेवल तो मिनिमम फ्यूल-युकी लेवल 12 दे लोकव में होता है, एक एगाजार लेटर औरको में , प्प्रेयार टेckets, mak across film, only mean oil लोको में में के लिए क्या लगा हुआ है, so फ्यूल ask लग legal एग लिए लगा है glass tube लगे लग घूए है Glass tube WDM 3D loco में fuel pump motor कोई से room में लगे है WDM 3D loco में Talking. 도. इलल ऐल रिलीफ वाल कीoj सेटिंग है वह है 5.2 f 6.2 केजिए 1.2 कीजिए 1 cm का है WDM 3D लोकम में primeiro उर्योटिंग वाल अब रिगुलेटिंग करेंगे तब ही रिलीफ होता है तो रिगुलेटिंग प्रिगुलेटिंग में क्या करनेंगे एक कम गण बर देंगे पर सेंटिमिट्स का एए और रिलीव करना तो 5.2 kg पर सेंटिमिट्स का एड़ु डेएंब 3D लोकों में फ्यूल ओलल्रिफवालव की लोकिशन क्या है तो फ्यूल ओलल्रिफ वाल्व Madagla है कहां पर ही तो इंजन राइट साइड फ्री एंड पर है इंजन राइट साइड फ्री एंड पर है WDM 3D लोकों में WDM 3D लोकों में हाई प्रेशर लाइन फटने पर इसके द्वरा FIP आईशिडेट करना चाहिए अगर हाई प्रेशर लाइन फट गई है तो फ्यूल रेक होती है फ्यूल रेक के द्वरा हमें FIP को आईशिडेट करना चाहिए फ्रेट WDG 3A लोकों में अधिक्तम फ्यूल रेक कितने मिलीमेटर कुलते हैं तो 3A लोकों में अधिक्तम फ्यूल रेक है वो हमारा है 25-27 में यह खुलता है 25-27 में तक खुलते हैं अधिक्तम फ्यूल रेक इसको कोडने पर फ्यूल की जो मात्रा है वो बढ़ती गड़ती है चाहिए कोड़े अधिक्तम फ्यूल रेक उसके बाद हम देखें WDM 3D लोकों में फ्यूल टैंक पर कितने बेंट पाइप लगाई गए हैं तो फ्यूल टैंक पर यहां पर दो बेंट पाइप लगाई गए हैं तो डूडीम 3D लोको में फ्यूल ओयल सिस्टम में तेल सर्प्रिथम किस में चनता है तो फ्यूल ओयल सिस्टम में तेल सर्प्रिथम जो चनता है केज इस्टेनर में चनता है के थे व्यू में रिमत्रिषियंग होगें अजित्र से से और हाय दो शेय देखेल कर सकते हैं व्डियम 3D लोगों में FPC कहा पर लगा हुआ है FPC है यह FPC कहा पर लगा हुआ है तो यह back panel में लगा हुआ है WM3D लोगों back panel है वहाँ लगा हुआ है FPC WDM 3D लोगों में FPC ड्रॉप होने पर कौन सा circuit breaker क्रिप होना चाहिए अगर FPC ड्रॉप हो रहा है तो FMFPV, circuit breaker क्या होना चाहिए, trip होना चाहिए, उसको check करेंगे, WDM, 3D loco में, trailing loco की traction की आवसकता ना हो, WDM, 3D loco में, अधि tracking loco, trailing loco हो, उसकी traction की आवसकता ना हो, trailing loco की traction की आवसकता ना हो, तो leading loco में, हमें क्या करना है, तो leading loco में, किस switch को enable position पर रखना चाहिए, कौन सा switch हम उसके करेंगे, WDM, 3D loco में, यदि trailing loco में, अट्रेक्शन की आवसकता ना ही हो, तो leading loco में, कौन सी switch को enable position पर रखना होगा, तो वो है PSS switch को enable position पर रखना होगा, फिर है कि हमारा जो engine है, engine start से पहले fuel pump motor है, किसकी supply से चलती है, तो ये fuel pump motor है, हमारी battery की supply से चलती है, engine start होने से पहले, next है WDG, 3A, WDG, 3A loco में, air lock निकाने के लिए, कौन से pump के delivery pipe का नग दिना करना चाहिए, अगर हमें air lock निकाना है, WDG, 3A में, air lock निकाने के लिए, कौन से pump के delivery pipe का नट दिला करना है, तो कौन से pump है, वो fuel pump है, तो fuel pump के delivery pipe को, fuel pump के delivery pipe के nut को हमें दिला करना होगा, फिर है, M.C.V.G. governor, M.C.V.G. governor में control unit कहाँ पर लगे हुई है, M.C.V.G. governor में control unit है, वो हमारी लगी हुई है, locko pilot cab में, locko pilot cab में, फिर है, M.C.V.G. governor में engine room में लगे, actuator unit कहाँ पर लगे हुई है, एक्च्वेटर unit है, actuator unit, तो M.C.V.G. governor में engine room में लगे, actuator unit है, यह कहाँ पर लगे हुई है, actuator unit है हमारी engine room में ही लगे हुई है, engine room में, तो इंजन रूम में लगे एक्ट्वेटर यूनिट को इंजन रूम में लगा गया है फिर हैं WDM 3D लोको में डाइनमिक ब्रेक के समय कुल कितने पावर कॉंटेक्टर पिकप होते हैं डाइनमिक ब्रेकिंग के समय हमारे यहां पर 5 पावर कॉंटेक्टर पिकप होते हैं डाइनमिक बेकिंग के समय फिर है जी एपसी जी एपसी कॉंसे प्रिकार का टाइप का कॉंटेक्टर है हमारा तो जी एपसी है वो एलेक्ट्रो मेंटिक टाइप का है जी एपसी एलेक्ट् 4 लोको का schedule कितने दनों के बाद होता है – तो WDG P-4 लोको का जो schedule है उसके हम बात करने तो 90 दनों के बाद होता है WDG 4 लोको का excel load कितना है – तो WDG 4 है, उसका एकसाइल लोड होता है – 21 टन के आसपास KUM warrior 2 इंजना की इंजना की उच्भार इंजना कितनी है और के ठीचारे मिलार्ज़ पॉलिज पस ओफ्राइज़ कोई आँस्पास फोली इडु मेरा टो इंजना की पोजिशन ऑटो 30 कि यहां पर 5 पोजिशन होती है, ओटो ब्रेक अंडल की, WDG4 और P4, G4 और P4 में दोनों में 5 पोजिशन होती है, WDG4 और P4 लोकों में water level gauge किस रूम में लगा हुआ है, water level gauge है, यह एसे सरी रूम है, उसे सरी रूम में water level gauge लगा हुआ है, WDG4 और P4 लोकों में, MR का cutting और cutout को क् MR का cutting और cutout, MR का cutting और cutout, cuttool होता है 8.4, और cutout होता है 9.8, 8.4 से 9.8 यह है है अमरे, WDG4 लोकों में एक ट्रक आइसोलेट किसने में सक्षम होता है, तो एक ट्रम आइसैलियट कर ने के बाद में हम कहें कि 60% लोड को तीजने में सक्षम होता है W DG4 P4 लॉको में आईइसलेस्वीच डॉ आईसलेसन जो शुच है वो कहां पर लगा उपा है वो लगा हुआ है engine control panel पर isolation switch लगा हुआ है फिर है WDG4 इसमें हम बात करें WDG4 लोकों में starting fuse की चमता starting fuse होता है starting fuse की चमता कितनी MPR होती है starting fuse की चमता होती है यहां पर 800 MPR राज के चमता है और WDGDWDG4 इसमें की चिचिती होती है डायरेक्ड प्रेक्षणंड धायरेक्षणंडल की तहें 5 राज की चमता है लेकिन डैरेक्ट प्रेक्षणंड और दो तो प्रेस्षणंड उती है डवलू डीजी फोर पीफोर लोको में किस रंग के सरक्ट रेकर लगे हैं तो डवलू डीजी फोर पीफोर लोको में हम बात करें तीन तरह के तीन रंग के सरक्ट रेकर लगे हुए हैं WDG4 लोको में MR टेंग किस इस्तान पर लगे हुए है MR टेंग MR टेंग की पोजिशन की बात करें तो लोको राइड साइड अंडर ट्रक में लगे हुए है लोको राइड साइड लोको राइड साइड कहां पर लगे हुए है अंडर ट्रक में लगे हुए है WDP4 लोको में MR टैंक किस दान पर लगे हुए है वह हमने देखा है लोको राइट साथ अंडर ट्रक में लगे हुए है WDP4 में ओडै जूज़ दिच्व में WDP4 हुआ है म глазतिशत ईया पर H5 Stretch मैं लगे हुए हैं फिर हम देखें WD4 WDP4 दレूदी पी-फयर को मैं रेडर कहां पर लगा हुआ रेडर तो WDP-4 लोको में रेडार है वो लगा हुआ है लोको लेफ्ट साइड अंडर ट्रक में लोको लेफ्ट साइड अंडर ट्रक अंडर ट्रक हम बात करें WDG4 WDG4 में हम बात करें रेडार कहां पर लगा हुआ है अब चिप P4 में हम देख लिया अब G4 में देखें रेडार कहां पर लगा हुआ है इसे इसमें तो लेफट साइड लगा हुआ है G4 में तो लेकिन P4 की बात करें त麼 पी फोर में लोको राइट सायड में लगा हुआ है ट्राइट से है तो इछ इछ त्री के पास में लगे हुआ है अब हैंड व्रेक की बात करें गूट्से हैं, तो हैंड व्रेक कहा पर लगे रहे हैं, गूट्से थो ECC3 के पास में लगे हुए हैं, WDG4 लोगों में हैंड व्रेक लिंडर की बात करें, WDP4 में टोटल आठ ब्रेक स्लेंडर हैं, आर्ट और WDG4 P4 loco में VC pressure क्या होता है VC break cylinder का pressure होता है तो break cylinder का pressure होता है 5.2 WDG4 P4 loco में VC pressure होता है 5.2 केरी पर सेंटीमिटर इस्टाहएर फिर है WDG4 P4 loco को start करते समय प्रायम starts इसको कितने second से अधिक समय तक start position पर नहीं नहीं रखना चाहिए तो वो है हमारा कि 20 सेकेंड से अधिक समय तक स्टार्ट पोजिशन पर नहीं रखना चाहिए नेश्टर WDG4P4 लोको में डेट लोको पर कंजेक्शन के दौरान वी-सी प्रेशर क्या होगा डेट लोको में कंजेक्शन के दौरान वी-सी प्रेशर जो होता है वो होता है 1.8 kg पर सेंटीमीटर स्क्वाइर होट ओओएल डेटेक्टर कितने सेंटिकर्डեo expenditure पर अफ्रेट होता है तो होट ओओड देट्रेक्टर हो वो टफन्टी फो डेटेशर पर और अपढ़ीत होता है WDG4P4 लोको का बहार कितना है इसका बहार है 126 टन WDG4 लोको का gear ratio Gear ratio की बात करें तो gear ratio है 1790 WDG4 लोको की अधिक्तम speed अधिक्तम speed की बात करें तो यहाँ पर अधिक्तम speed 120 km पर हावर है WDP4 लोको की अधिक्तम speed G4 की 120 है पैसेंजर की ज़्यदा हुई तो पैसेंजर की अगर ज़्यदा हम करें तो हमाल लेते हैं पैसेंजर की 126 किलोमेटर पर आवर होगी पैसेंजर गी तो एक सुचबीस तो नहीं होगी यहां पर एक सुचाट होगी पैसेंजर की डालूडी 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 फोर लोको की अधिकताम स्पीड है यहां पर हम देखें एक सो तीस भी हो सकती है 120 तो इसकी है तो 120 से ज़्यादा होगी पैसेंजर की एक सो चालीस एक सो तीस एक सो बीस देखते हम डालूडी फोर लोगों के दिखताम स्पीड है तो यह यहां पर हम देखें एक सुचालीस होगी स्पीड डालूडी फोर लोगों के दिखताम स्पीड है स्पीड होगी नहीं स्पीड हम देखें डालूडी फोर डालूडी फोर डालूडी फोर है डालूडी फोर लोगों का ट्रेक्टिव अफ़र्ट कितना था मता है अट्रेक्टिव अफ़र्ट की बात करें अट्रेक्टिव अफ़र्ट है हमारा 55.2 टन डालूडी फोर का इसी तरीके से हम बात करें कि डालूडी फोर लोगों का अजितम एडेशन मेक्जिमम एडेशन डालूडी फोर का मेक्जिमम एडेशन मेक्जिमम एडेशन जो चिपका होता है एडेशन तो मेक्जिमम एडेशन होता है 43% हम कह सकते हैं 43% होता है अजितम एडेशन फिर है डालूडी फोर डालूडी फोर या पी फोर लोगों का कंप्रेशन रेश्यों क्या होता है कॉंपरेशन रेशो की बात करें, तो कॉंपरेशन रेशो होता है, कॉंपरेशन रेशो, वो होगा हमारा कॉंपरेशन रेशो, 16 अनपाथ 1, कॉंपरेशन रेशो, 16 अनपाथ 1 होगा, फिर नहीं स्टम देखें कि WDG4 WDG4 P4 WDG4 P4 डीजल इंजिन का आठ नॉस पर एट नॉस पर या आठ नॉस पर जो आर्पियम होगा वो क्या होगा एट नॉस पर आर्पियम होगा नॉस चार एट नॉस पर आर्पियम नॉस चार होगा फिर है WDG4 WDG4P4, WDG4P4 का ideal RPM क्या होता है, WDG4P4 का ideal RPM होता है 269, 269, WDG4P4 का ideal RPM में 269, नहीं स्टम देखें कि जैसे कि WDG4P4, तो WDG4P4 लोग होगा है, एंजन का low ideal RPM, low ideal RPM कितना होता है, तो low ideal RPM होता है 200, फिरे WDG4P4 लोग होगा है, तो radiator fan की अगर हम बात करें तो radiator fan 2 होता है, फिर हम बात करें, companion alternator का output कितनाespergins होता है, WDG-4P4 Logo OSTA की setting क्या होती है OSTA की setting होती है 960 से लेकर के 1045 WDG-4P4 Logo fuel tank की चंता fuel tank की चंता की बात करें तो ये 6000 लिटर होती है WDG-4 Logo का कुल बजन बात करें तो कुल बजन होता है 119.5 टन WDG-4 Logo का फुल बजन होता है फिर हम देखें WDG-4 Logo का gear ratio तो gear ratio जो है यहाँ पर वो होता है 17 से 33 gear ratio WDG-4 Logo में TSC कितने नौच तक clutch gear से चलता है तो TSC कितने नौच तक clutch gear से चलता है यहाँ पर clutch gear से चलता है फिर है WDG-4 Logo का battery voltage कितना होता है बैटरी voltage की बात करें तो बैटरी voltage होता है 64 और WDG-4 P4 Logo का new wall system में कितने pump लगे होता है new wall system में चार pump लगे होता है कितने pump लगे होता है चार टीज चार